दोस्तों, मैं tushar jain, सीएफओ और रिसर्च हेड ajayastromoneyguru और tusharglobalservices.com की तरफ से आपका स्वागत करता हूँ। आज 16 March सन 2023, आज के इस एपिसोड में हम चर्चा करने वाले हैं भारतीय शेयर बाजार के बारे में। दोस्तों, आपको याद होगा कल के सेशन में भी हमने आपसे कहा था कि निफ्टी Bank Nifty के अंदर गैप अप ओपनिंग ज़रूर हो सकती है, ज़रूर दिख सकती है, लेकिन गैप अप जो है वो टिकने की उम्मीद बहुत कम है और गैप अप खुलने के बाद में मुनाफा वसूली देखी जा सकती है। और कल के सेशन में वैसे ही देखने को मिला। कल के सेशन में जब Bank Nifty खुली, खुलने के तुरंत बाद उसने 39,914 यानी कि उनचालीस हज़ार नौ सौ चार, नौ सौ चौदह के लेवल्स के ऊपर हाई बनाने के बाद में लगातार उसमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली और 38,934 के लेवल्स का लो लगाया। लगभग 1000 पॉइंट की गिरावट एक ही दिन के अंदर कल के सेशन में देखने को मिली Bank Nifty के अंदर। तो उम्मीद है आपको हमारा एनालिसिस अच्छा लगा होगा। अब आज क्या होने की संभावना है इसके बारे में हम आपसे चर्चा करेंगे। उससे पहले हम थोड़ी सी मुख्य खबर और ग्लोबल सेंटीमेंट्स के ऊपर भी नज़र डालें तो हम देख सकते हैं लगातार पिछले कई दिनों से रोज़ किसी न किसी बैंक के ऊपर दिक्कतें देखने को मिल रही है। पहले सिलिकॉन वैली बैंक के ऊपर देखने को मिली, फिर फर्स्ट रिपब्लिक बैंक के ऊपर देखने को मिली, फिर सिग्नेचर बैंक के ऊपर देखने को मिली और कल Credit suisee के ऊपर देखने को मिली। हालांकि Credit suisee का जो मामला है पिछले कई महीनों से चल रहा है, लेकिन <clears throat> कल जो सऊदी नेशनल बैंक है जो कि Credit suisee के ऊपर इन्वेस्टमेंट करने वाला था, उसने इन्वेस्टमेंट करने से मना कर दिया। हालांकि ये जो मनाही हुई है वो सऊदी नेशनल बैंक इन फंड्स के लेकर नहीं हुई है, बल्कि जो सेंट्रल बैंक के जो रेगुलेटरी है जिसके तहत सऊदी नेशनल बैंक जो है वो किसी भी कंपनी में 10% से ज़्यादा का स्टेक नहीं बाय कर सकता, उसको ले उस रिस्ट्रिक्शन के वजह से ये, आ, इन्वेस्ट, फ्रेश इन्वेस्टमेंट कैंसिल हुआ है। लेकिन महत्वपूर्ण बात यह भी है कि ये जो रेगुलेटर्स के जो मेजर्स हैं और रेगुलेटर्स के जो नियम हैं वो ऐसा नहीं है कि रातों रात बदले हैं दस दस प्रतिशत की, ये शुरू से ही है। तो और जो कि Credit suisee और सऊदी नेशनल बैंक कोई छोटे मोटे इंस्टीट्यूशंस नहीं है, और इसलिए मुझे नहीं लगता कि केवल इसी कारण के वजह से या फिर ये कारण उनको पहले नहीं पता था। ये काफ़ी विचित्र सिचुएशन है जिसके वजह से कल के सेशन में Credit suisee लगभग 30% की गिरावट Credit suisee में देखने को मिली। फिर उसके बाद में सेंट्रल स्विस के central bank, central bank of Swiss ने अनाउंस किया कि वो नेसेसरी मेजर्स लेंगे और Credit suisee की हेल्प करने के लिए, और Credit suisee, अ, जो है वो लगभग चौवन बिलियन डॉलर की Borrowing national central bank of Swiss से करने वाला है, जिसके तहत अब उसके स्टेबलाइज उसके शेयर्स को अब स्टेबलाइज कर होते हुए देखा जा रहा है। महत्वपूर्ण बात यह भी है कि कल के सेशन में इतना उतार चढ़ाव होने के बावजूद नास्डैक जो है वो पॉजिटिव बंद हुए और जो कि आईटी सेक्टर, टेक सेक्टर के लिए एक अच्छी खबर है। और फिलहाल यदि हम ओवरऑल ग्लोबल मार्केट से सेंटीमेंट देखें तो हम देख सकते हैं कि टेक्नोलॉजी सेक्टर और आईटी सेक्टर के अंदर अच्छा सिग्नल्स देखने को मिल रहा है, लेकिन बैंकिंग सेक्टर के अंदर अभी काफ़ी अनिश्चितताएं देखने को मिल रही है। अब आगे क्या गतिविधियां होने की संभावना है इसके बारे में अब हम आपसे चर्चा करेंगे। आज के सेशन में क्योंकि आज वीकली एक्सपायरी भी है, इसलिए वॉलेटिलिटी के साथ साथ काफ़ी वीकनेस के साथ में कुछ स्टार्ट होने की संभावनाएं ज़रूर देखी जा रही है, लेकिन वॉलेटिलिटी के हम वॉलेटिलिटी जारी रहने की पूरी पूरी संभावनाएं बन रही है। इसी के साथ ही शुरुआती आवर्स के अंदर कुछ मुनाफा वसूली ज़रूर देखने को मिल सकती है, स्पेशली निफ्टी बैंक के अंदर, इसलिए आप सतर्क रहे और फिलहाल कोई भी बड़ी पोजीशन लेने से बचे, छोटी अवधि के लिए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो आज के इस एपिसोड में इतना ही। आप हमारा स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर भी ज़रूर ध्यान से पढ़ें कि ये सभी इन्फॉर्मेशन, रिसर्च और एनालिसिस केवल और केवल रिसर्च, ट्रेनिंग और एजुकेशनल पर्पसेस के लिए है। किसी भी प्रकार के लाभ या हानि की जिम्मेदारी हमारे चैनल या विशेषज्ञ की नहीं होगी। और यदि आप कोई भी ट्रेड लेते हैं तो उसमें फाइनेंशियल रिस्क शामिल है और आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर सलाह कर लें। तो आज के इस एपिसोड में इतना ही। आप देखते रहिए Ajayastromoneyguru. Thank you and good day.